नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit किस फैमिली में। उत्तर प्रदेश में DElEd 2018 बैच के तृतीय सेमेस्टर और DElEd 2019 बैच के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाओं को लेकर के आप लोग के लगातार कमेंट्स के माध्यम से प्रश्न आ रहे थे। यदि आप भी इन दोनों बैच से रिलेटेड हैं और अपनी सेमेस्टर परीक्षाओं का वेट कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकती है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूँ कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, कोरोना प्रकोप की वजह से स्थिति सामान्य ना हो पाने की वजह से डीएलएड की परीक्षाओं में इतना विलंब हो चुका है और अब परिस्थितियाँ भी डीएलएड की परीक्षाओं को समय से कंडक्ट कराने के एक तरीके से कह सकते हैं कि ये प्रतिकूल बनी हुई हैं। क्यों? क्योंकि इस समय पीएनपी का पूरा फोकस जो है वह डीएलएड की परीक्षाओं पर ना होकर के उत्तर प्रदेश में जारी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती को कंप्लीट करने पर ज़्यादा है और कभी भी पीएनपी के द्वारा डीएलएड की परीक्षाओं से ज़्यादा प्राथमिकता इन सभी यूपी टेट और इन सभी परीक्षाओं के सफलतापूर्वक आयोजन पर ही किया जाता है। क्योंकि आप अगर पहले के इनके रिकॉर्ड को देखेंगे तो DElEd 2017 बैच के सेकंड सेमेस्टर का प्रशिक्षण 12 अक्टूबर को खत्म हो गया था, लेकिन चूंकि उस समय यूपी टेट 2018 और उसके बाद से उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती 6 जनवरी 2019 को कंडक्ट करानी थी, जिसकी वजह से DElEd 2017 बैच के सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम रोक करके लगभग चार महीने बाद उनकी परीक्षाएँ कंडक्ट कराई गई थी और वहीं हालात अब DElEd 2018 बैच और 19 बैच के सामने है। अभी पीएनपी का पूरा फोकस उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के लिए आवेदन लेने और उसकी सफलतापूर्वक काउंसलिंग कंप्लीट कराते हुए नियुक्ति पत्र वितरित करने पर है। और जैसा कि जुलाई माह में यूजीसी के रिपोर्ट में ये कहा गया कि अगर स्थिति सामान्य होती है तो जुलाई माह में परीक्षाएँ कंडक्ट कराई जा सकती हैं और विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा भी जो परीक्षाएँ स्थगित हैं या फिर सीबीएसई के द्वारा भी जो हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड की परीक्षाएँ स्थगित हैं उन सभी को जुलाई माह में ही कराने का प्रस्ताव था। तो दोस्तों, अगर जुलाई माह में भी परीक्षाएँ होती हैं तो कम से कम एक महीने पहले पीएनपी को इसके लिए तैयारी फिर से स्टार्ट करनी होगी, क्योंकि जो एग्जाम सेंटर्स पहले से डिसाइड थे हो सकता है कि वह अवेलेबल ना हो, क्योंकि जैसे ही स्थिति सामान्य होती है तो सभी जो स्थगित परीक्षाएँ हैं उनके लिए भी एग्जाम सेंटर्स तलाशे जाएंगे और इस प्रकार से अब एग्जाम सेंटर्स जो पहले निर्धारित थे हो सकता है कि वह अवेलेबल ना हो। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि अगर एक महीने पहले जुलाई में अगर परीक्षा करानी होगी तो कम से कम एक महीने पहले डीएलएड की परीक्षाओं को लेकर के फिर से पीएनपी को तैयारी करनी होगी। और इस समय देखा जाए तो पीएनपी का पूरा फोकस उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती की सफलतापूर्वक उनका काउंसलिंग कराने पर है, ना कि आपकी डीएलएड की परीक्षाओं पर। तो दोस्तों, अभी इसके बारे में कब होगी परीक्षा, कब तक होगी, इसके बारे में कहना बहुत ही मुश्किल है। आप लोग का क्या कुछ सोचना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और साथ ही डीएलएड की ऑनलाइन क्लासेस को लेकर के फिर से एससीईआरटी के द्वारा दिनांक 13 मई 2020 को लेटर जारी किया गया है, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर अब जो 18 से लेकर के और 22 मई 2020 का जो सप्ताह होगा उसमें कक्षाएँ किस प्रकार से चलाई जाएंगी उसके संदर्भ में टाइम टेबल आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। एससीईआरटी के फेसबुक पेज पे ये सभी क्लासेज ऑनलाइन चलाई जाएंगी। तो एग्जाम को लेकर के यही कहा जा सकता है कि अभी इस पर पीएनपी का कोई भी फोकस नहीं है कि एग्जाम कब तक होगा या फिर नहीं होगा। अभी इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं की गई है। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के चैनल के साथ। धन्यवाद।